हेलो, हाँ जी, तो अब हम indifference curve पे क्वेश्चन नंबर 3 पर आ चुके हैं और क्वेश्चन नंबर 3 आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 3 क्या है? What do you understand by marginal rate of substitution of a commodity X for commodity Y? Draw an indifference curve in each of the following cases. Marginal rate of substitution is 0, marginal rate of substitution is increasing. तो सवाल क्या है कि MRS marginal rate of substitution से आप क्या समझते हैं, और जब MRS 0 होगा तब indifference curve किस तरीके का बनेगा, और दूसरा ये आपसे कह रहा है कि जब आपका MRS इंक्रीजिंग होगा तब आपका indifference curve किस तरीके से बनेगा। चैट में कोई शो नहीं हो रहा है अभी, चलिए हाँ जी, तो सबसे पहले समझते हैं हम कि MRS क्या होता है, किसे कहते हैं। इंट्रोडक्शन में indifference curve के और प्रॉपर्टी में भी हमने MRS पे बहुत डिस्कशन भी किया है। ये फिर से एक बार समझते हैं कि MRS क्या होता है डायग्राम की हेल्प से। देखिए, सबसे पहले मैं बात करता हूं एक कॉम्बिनेशन की। आप कोई भी एक टेबल अपने माइंड में आप सेट कर लें, सारे काम उससे हो जाएंगे, सारे क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। चलिए कॉम्बिनेशन की बात करते हैं और यहां पर कमोडिटी एक्स की बात करते हैं, कमोडिटी एक्स, और एक हम बात करते हैं कमोडिटी वाई की, कमोडिटी वाई। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं कॉम्बिनेशन ए की। ए कॉम्बिनेशन पे मान लीजिए मेरे पास में कमोडिटी एक्स की 10 यूनिट है और कमोडिटी वाई की 25 यूनिट है। अब आपको पता है कि हमें indifference curve में क्या करना है, अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखना है, हमारा मोटिव ये है, और अपने कॉम्बिनेशन में हमें चेंजेस करने हैं। तो जाहिर सी बात है अगर हम एक का कंजम्पशन बढ़ाएंगे तो सेटिस्फेक्शन लेवल तो बढ़ जाएगा, इसलिए हमें दूसरे का कंजम्पशन क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। जैसा आप देख भी पा रहे हैं, इस पे बहुत डिटेल में डिस्कशन हो चुका है।
तो हम सिर्फ बात अभी एमआरएस की ही करेंगे। कॉम्बिनेशन बी, अगर आप कमोडिटी एक्स को गेन करते हो तो टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल तो आपका बढ़ जाएगा, जबकि हमें क्या करना है, इसको सेम रखना है, तो उसको कम करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप ये मत सोचिएगा कि एक हमने गेन करा तो एक ही सेक्रीफाइस होगा, सेक्रीफाइस एक से ज्यादा होगा। तो मान लीजिए पाँच सेक्रीफाइस होगा, तो अब आपके पास में बीस रह जाएगा। इस सवाल का आंसर ऑलरेडी हम ले चुके हैं कि अगर हम एक यूनिट अगर एक्स का गेन कर रहे हैं, ये बात तो आपको समझ में अच्छे से आ गया है कि सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखना है, और अगर हम एक यूनिट का कंजम्पशन इंक्रीज कर दें तो हमें दूसरी यूनिट का कंजम्पशन क्या करना पड़ेगा, दूसरी यूनिट का कंजम्पशन हमें यहाँ पर डिक्रीज करना पड़ेगा। और यहाँ पर दूसरी बात यह भी है, क्योंकि सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रखना है, लेकिन कई बार माइंड में सवाल बच्चों के आ ही जाता है कि अगर हम एक यूनिट एक्स का गेन कर रहे हैं तो वाई का भी एक यूनिट सेक्रीफाइस करते हैं, तभी तो सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहेगा। नहीं जी, एक्स और वाई दोनों इक्वल इंपॉर्टेंस नहीं है, दोनों की मार्जिनल यूटिलिटी इक्वल नहीं है। जो चीज कम होती है उसकी मार्जिनल यूटिलिटी ज्यादा होती है, और जो चीज ज्यादा होती है उसकी मार्जिनल यूटिलिटी कम होती है। तो यहाँ पर एक्स की मार्जिनल यूटिलिटी मतलब एक्स से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल ज्यादा है कंपेरेटिवली वाई से, इसलिए उस, इसलिए आपको सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए ध्यान रखना पड़ेगा कि जितना आपने गेन करा ठीक उतना ही अमाउंट आप सेटिस्फेक्शन का सेक्रीफाइस भी करें। तो इसलिए एक गेन करा तो वहाँ पर एक से ज्यादा आपको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, क्योंकि उससे आपको जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है उससे मतलब वाई कमोडिटी से वो आपको कम मिलता है कंपेरेटिवली एक्स। इसी तरीके से कॉम्बिनेशन में सी के ऊपर आता हूं, तो कॉम्बिनेशन सी पे अगर आप देखते हैं कि फिर से आप एक गेन करेंगे तो इस बार फिर सेक्रीफाइस करेंगे, तो अब आप पाँच नहीं सेक्रीफाइस करेंगे, पहले से कम करेंगे, चार करेंगे तो आपका सोलह हो जाएगा। क्यों भाई, पहले एक के लिए पाँच सेक्रीफाइस कर रहे थे, अब आप एक के लिए चार क्यों कर रहे हो सेक्रीफाइस? क्योंकि आपको जो है आप नेक्स्ट किसी भी कमोडिटी का कंटिन्यूसली अगर आप कंजम्पशन करते हैं तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला जो सेटिस्फेक्शन है वो आपका कंपेरेटिवली लास्ट यूनिट के कंपेरेटिवली कम हो जाता है because of law of diminishing marginal utility. तो यहाँ पर आपके पास में नेक्स्ट से कम मिलेगा ना, तो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए जितना आया है उतना ही सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो पहले से कम सेटिस्फाइड हो रहे हैं आप, तो पहले जितना आप सेक्रीफाइस नहीं करेंगे पहले से कम करेंगे, इसलिए पाँच नहीं कर करके आपने चार सेक्रीफाइस करा। अब बात करते हैं कॉम्बिनेशन डी की। तो कॉम्बिनेशन डी में फिर से आप एक गेन करते हैं, तो because of law of diminishing margin utility आपको नेक्स्ट यूनिट से जो है अभी आपने गेन करा उससे उतना सेटिस्फाइड नहीं मिलेगा जबकि जितना पहले हुए, तो पहले से कम, तो आप चार, तो हम यहाँ पर तीन। और इसी तरीके से आप बात कर लेते हैं हम ए कॉम्बिनेशन की।
तो ए कॉम्बिनेशन पर आपने एक और गेन करा और यहाँ पर आपके पास में तीन सेक्रीफाइस करा तो आप दो सेक्रीफाइस करेंगे तो आपके पास में क्या आएगा, इलेवन। और अगर मैं बात करूं यहाँ पर एफ कॉम्बिनेशन की, तो एफ कॉम्बिनेशन में अगर आपने एक और गेन करा तो अब आप सेक्रीफाइस कितना करेंगे, एक करेंगे, तो मतलब कि क्या हुआ आपका दस। तो ये आप इस बात को तो हम ऑलरेडी पिछली क्लासेस में समझ चुके हैं, बार बार इस चीज पे मैं फोकस कर भी चुका हूं, ठीक है जी। अब बात करते हैं हम यहाँ पर किस चीज की, अब हम यहाँ पर बात करते हैं एमआरएस, क्योंकि मेरा क्वेश्चन क्या है कि एमआरएस किसे कहते हैं। क्वेश्चन क्या है जी हमारा, एमआरएस किसे कहते हैं, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन। तो आप ये देखिएगा मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन, जिसको हम शॉर्ट में लिखूंगा मैं एमआरएस, और इसको एक्स वाई लिखते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि एक्स के एक यूनिट को गेन करने के लिए वाई की कितने यूनिट आप सेक्रीफाइस करेंगे। तो जैसा आप देख पा रहे हैं कि एक्स का आप कितना गेन कर रहे हैं, एक, और वाई कितना सेक्रीफाइस कर रहे हैं आप, पांच। तो इसको गेन करने के लिए वाई को कितना सेक्रीफाइस करेंगे, एक्स को गेन करने के लिए वाई कितना सेक्रीफाइस करेंगे, इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम एमआरएस एक्स वाई की तरह लिखते हैं, एमआरएस और एक्स वाई, ठीक है जी। तो सबसे पहले तो ये कैसे, इसका फॉर्मूला क्या बनेगा कि चेंज इन वाई, वाई में कितना चेंज आया with respect to change in X में चेंज करने के रिस्पेक्ट में, ठीक है। चेंज को डेल्टा बोलते हैं। तो आप यहाँ तो चेंज इनिशियली तो आप चेंज को ऑब्जर्व नहीं करोगे, नेक्स्ट स्टेप से ही आप चेंजेस को ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे चेंज कितना है वाई में, पांच आया, और डिवाइडेड बाय चेंज एक्स में कितना आया, एक। तो यहाँ कितना आया चार और कितना आया एक, यहाँ पर तीन और एक्स में एक, और यहाँ पर दो और इसमें एक, और यहाँ पर एक और इसमें एक। तो जो आप ये देख रहे हैं सेक्रीफाइसिंग रेट आप जो देख पा रहे हैं, ये जो आप सेक्रीफाइसिंग रेट आपने देखा है, बेसिकली इसी को हम क्या बोलते हैं, एमआरएस बोलते हैं। तो सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए अगर आप एक कमोडिटी का कंजम्पशन इंक्रीज करते हो तो आपको दूसरे यूनिट के कंजम्पशन को कम करना पड़ेगा, और जिस रेट से उसको कम करते हो या फिर जितने भी अमाउंट आप सेक्रीफाइस करते हो या जो भी आप कम करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, एमआरएस बोलते हैं, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन बोलते हैं। ये समझ में आपको आया सबसे पहले कि एमआरएस किसे कहते हैं। अब आप कहेंगे सर एमआरएस को डायग्राम के थ्रू बताइए कि कैसा दिखता है डायग्राम में। तो चलिए डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं कि एमआरएस कैसा होगा। सबसे पहले डायग्राम में हम दो एक्सिस लेंगे, एक वाई एक्सिस एक वाई एक्सिस है और जो कि हमारा ये ओरिजिन हो गया वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस, और दो कमोडिटी है तो इसको मैं एक को कहता हूं कमोडिटी, कमोडिटी वाई और एक हमारा हो गया कमोडिटी एक्स। दो कमोडिटी हमारी, ठीक है जी, क्लियर है। अब बात करते हैं यहां पर हम आपके पास में एमआरएस किसे कहते हैं। जनरली पहले indifference curve आप ड्रॉ करेंगे तो कैसे ड्रॉ करेंगे? indifference curve तो आप कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर देंगे, इसको हम आईसी बोलेंगे, ठीक है जी, indifference curve हो गया। अब यहां पर अगर आप मैं अगर बात करें हम सबसे पहले एक्स कमोडिटी की एक यूनिट और वाई हमारे पास में ये है। मैं एक्स और गेन कर रहा हूं एक यूनिट, मैं एक्स को और गेन कर रहा हूं, तो देख रहे हैं आप, मैंने एक्स को गेन करा तो वाई क्या हुआ, सेक्रीफाइस हुआ है। जस्ट समझिए, एक्स गेन करा तो वाई क्या हुआ, सेक्रीफाइस हुआ। कितना सेक्रीफाइस हुआ ये आप देख पा रहे हैं, ये इतना सेक्रीफाइस हो गया आपका। ये जो सेक्रीफाइस हुआ इसी को हम क्या बोलते हैं, जो सेक्रीफाइसिंग रेट होता है उसी को हम एमआरएस बोलते हैं, समझे आप। तो डायग्राम में अगर आपको एमआरएस दिखाना होगा तो कहाँ दिखाओगे आप, आप यहां पर दिखाएंगे। चलिए एक और हम इसको करते हैं, एक यूनिट और एक्स का हम गेन करते हैं। ये हमारे पास में एक्स की एक और यूनिट है। तो फिर से आपने क्या करा, एक और गेन करा, तो फिर आपने क्या करा, सेक्रीफाइस करा। इसको हम क्या बोलेंगे, इस सेक्रीफाइसिंग को, इसी को हम बोलेंगे एमआरएस। मेरी बात समझे? तो आप indifference curve पे दिखा सकते हैं। बेसिकली एमआरएस क्या होता है, जो आप सेक्रीफाइस करते हैं एक को गेन करने के लिए, उसी को हम क्या कहेंगे, उसी को हम एमआरएस कहेंगे। क्लियर है जी? कोई डाउट? आगे बढ़े फिर, चले फिर आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर आपको समझ में आ गया indifference curve के बारे में। और एमआरएस का बेसिकली नेचर कैसा होता है, एमआरएस का डिमिनिशिंग नेचर होता है। जनरली ये जनरल केस में उसका डिमिनिशिंग नेचर होता है, बट कुछ स्पेसिफिक केस होता है जिसमें जरूरी नहीं कि हमेशा एमआरएस डिमिनिशिंग हो, ऐसा जरूरी भी नहीं है। एक एग्जाम्पल के लिए देखिए, लॉ ऑफ डिमांड तो आप लोगों ने पढ़ा है, मैं नहीं पढ़ा तो मैं पढ़ाऊंगा। बेसिकली लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है कि कमोडिटी की प्राइस इंक्रीज होगी तो डिमांड डिक्रीज, और प्राइस डिक्रीज होगी तो डिमांड इंक्रीज। ये तो लॉ ऑफ डिमांड जनरली ऐसा है, बट कुछ सिचुएशन में ये भी अप्लाई नहीं होता है, कुछ स्पेसिफिक केस में। क्लियर है? फॉर एग्जाम्पल के लिए कुछ ऐसे कोई स्टेटिक सिंबॉलिक गुड्स हो जिससे स्टेटस पता लगता हो लोगों का, तो उसकी प्राइस अगर बढ़ेगी तो उल्टा और उसकी डिमांड बढ़ जाती है, कहाँ कम होती है। तो इंडिफरेंस एमआरएस जनरली डिमिनिशिंग रेट का होता है। बट कुछ स्पेसिफिक केस ऐसे आ जाते हैं जहां पर एमआरएस डिमिनिशिंग नेचर का हो जरूरी नहीं है। वो क्या स्पेसिफिक केस आपके दिमाग में चल रहा है लास्ट क्लास से, उसको मैं आज चर्चा करूंगा। ये समझ में आया आपको, जो जनरली एमआरएस डिमिनिशिंग नेचर का होता है। लेकिन यहां पर एक बात ये जो है कह चुका है आपके सवाल में कि एमआरएस के बारे में ही मैं इसी एक ही पेज पे सबको समझाना चाहूंगा ताकि आप कंपेयर कर पाओ चीजों के बीच में। हाँ जी, तो ये रहा इसका डायग्राम आपके सामने रखता हूं, तो दिख पाएगा आपको ये। ठीक है जी, ये डायग्राम हो गया। अब क्या कह रहा है कि जब एमआरएस क्या हो, एक कमोडिटी का जीरो हो। क्वेश्चन देखिए आप अपना, marginal rate of substitution is zero. इसका क्या मतलब है, कोई बच्चा बताएगा? Marginal rate of substitution is zero, इसका मतलब यह है कि एक को पा रहा है तो अगले को कुछ सेक्रीफाइस कर ही नहीं रहा है। भैया मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन की वैल्यू दी हुई जीरो, और एमआरएस होता क्या है, कितना सेक्रीफाइस कर रहे हैं उस अमाउंट को हम एमआरएस बोलते हैं। और जब एमआरएस जीरो हो जाए तो मतलब कुछ सेक्रीफाइस कर ही नहीं रहे हैं, यही तो मतलब हुआ। मैं समझाना चाहूंगा आपको। चलिए एमआरएस इज जीरो का क्या मतलब है जरा देखिए आप। एमआरएस इक्वल्स टू जीरो मतलब सेक्रीफाइसिंग रेट क्या है, जीरो। आइए मैं समझाता हूं। दो गुड्स लेते हैं, एक एक्स और एक वाई। ठीक है जी, ये एक है और वाई जो है मान लेते हैं मेरे पास में एक है, या कुछ भी मान लीजिए, चलिए एक ही मान लेते हैं। इसको बढ़ाया मैंने, इसको मैंने कुछ भी सेक्रीफाइस नहीं करा, वाई मेरे पास में अभी भी क्या है, एक है, समझे। मैंने एक और गेन करा तो वाई को सेक्रीफाइस नहीं करा मैंने, ये मेरे पास में क्या है, ये भी मेरे पास में एक ही है। तो बताइए सेक्रीफाइस क्या कर रहा हूं, बताओ जरा, यहां क्या सेक्रीफाइस करा, जीरो। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? तो सेक्रीफाइस क्या करा यहां पर, जीरो, ये तो डैश होता है पहले पे, यहाँ क्या सेक्रीफाइस करा, जीरो। तो एमआरएस क्या हुआ आपका, एमआरएस हो गया जीरो, है ना। तो एमआरएस जीरो का मतलब क्या है, मैं पहले आपको ये बता रहा हूं कि आपने एक गेन करा और दूसरा तो आपने सेक्रीफाइस करा ही नहीं, सेक्रीफाइसिंग रेट जीरो। पर आपके मन में एक सवाल होगा, सर आप भूल गए अपने गेम को, आपने एक कंडीशन पहले दिन ही हमारे सामने कंडीशन रख दी थी कि सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रखना चाहिए।
है ना? लेकिन यहाँ तो आप एक को तो बढ़ा रहे हो और दूसरा आप सेक्रीफाइस भी नहीं कर रहे हो, तो कहाँ से आपका सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहेगा, कहाँ से ये इंडिफरेंस हो गया? ये सवाल है या नहीं भैया बताओ। आपके देखिए, आपके अंतरात्मा के सवाल मैंने पूछ लिए, इसे कहते हैं आपके मन की बात को जानना। बताइए ये सवाल था या नहीं था आपका कि सर ठीक है हम मान गए कि एमआरएस जीरो का मतलब था कुछ भी सेक्रीफाइस नहीं करेगा एक गेन करने के बदले में, लेकिन सेटिस्फेक्शन लेवल भी तो बढ़ जाएगा, और आप पढ़ा रहे हो हमें indifference curve, उसमें सेटिस्फेक्शन लेवल तो सेम रहना चाहिए। कुलजीत ने तो भैया अपने कुलजीत कल सर्च करके आए हैं, बढ़ करके आए हैं। हाँ जी, तो ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई, बताइए जरा। अब आप कह रहे होंगे सर ऐसा कैसे पॉसिबल है, मैं कह रहा हूं भैया सेटिस्फेक्शन लेवल सेम है, सेम है सेटिस्फेक्शन लेवल, मैं ये बात आपसे कह रहा हूं, सेम लेवल है सेटिस्फेक्शन का, ठीक है, बिल्कुल सेम ही है सर। कौन कह रहा है बढ़ गया? आपका भ्रम है बढ़ गया, क्योंकि मैं कुछ स्पेसिफिक सिचुएशन की बात कर रहा हूं। किस सिचुएशन की? Perfect complementary goods. Perfect complementary goods क्या होता है? वो दो गुड्स होते हैं, अगर उसमें से एक नहीं है तो दूसरा का कोई यूज ही नहीं है, दूसरा यूज लेस हो जाता है, उसे क्या बोलते हैं हम? Perfect complementary goods. Perfect complementary goods क्या होता है? एक तो पेयर में उसका यूज होता है साथ में, उसमें से अगर एक नहीं है तो दूसरे का कोई भी रोल नहीं है। खैर कार एंड पेट्रोल तो कॉम्प्लीमेंट्री है, अगर पेट्रोल नहीं है तो उसका नहीं कार का यूज ही नहीं होगा, सीएनजी पे चला लेंगे गाड़ी, ठीक है ना, क्लियर है? तो यहाँ पर आपके परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब होता है अगर एक नहीं तो दूसरे का कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं है, कोई उसको लेगा नहीं, कि कोई उसको पूछेगा भी नहीं। एग्जाम्पल के लिए जरा समझिएगा किसे परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री कहते हैं। देखिए जी, left shoes and right shoes, समझे, क्लियर है? तो आप मुझे एक बात बताइए जरा, परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री में left shoes and right shoes, एक लेफ्ट शूज है एक राइट शूज है, ठीक है भैया, कुछ आपको इससे सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है नहीं मिल रहा है, बताओ जरा। इससे आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है। अब मैं क्या कर रहा हूं, लेफ्ट शूज को बढ़ा रहा हूं बट राइट उतना ही रख रहा हूं, बताओ अब क्या सेटिस्फेक्शन लेवल चेंज आएगा? अब जब मैंने लेफ्ट शूज एक बढ़ा दिया तो उसका उसका यूज क्या है आपके लिए? उसके, उसका आपके लिए कोई भी यूज नहीं है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो सेटिस्फेक्शन लेवल में चेंज आएगा नहीं। चलिए एक और बढ़ा दिया मैंने, अब आपके राइट शूज तो एक ही है, लेफ्ट शूज तीन लिया है आप, तो बताओ सेटिस्फेक्शन लेवल में कोई चेंज आएगा? एक ही पेयर आप यूज कर सकते हो अभी भी, बाकी दो जो आप लेकर के आए हो एक्स्ट्रा उसका तो कोई भी यूज नहीं है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो क्या आपके सेटिस्फेक्शन लेवल में चेंज आएगा? बताओ आएगा चेंज? नहीं आएगा। तो यहाँ पर आपका एमआरएस क्या है भैया? सेक्रीफाइस क्या कर रहे हो आप? जीरो। तो पता लगा कि एमआरएस किस केस में जीरो होता है, ये पता लगा ही लगा, बताइए जरा किस केस में एमआरएस जीरो होता है आपका?
कहां पे हमने पढ़ा है? हाँ, एमआरएस जीरो किस केस में होता है? जब हम परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के ऊपर काम कर रहे हैं, जब दोनों गुड्स क्या हो, both goods are perfect complementary goods. उस केसेस में अगर आप एक को गेन कर रहे हैं और दूसरा सेक्रीफाइस नहीं भी करेंगे तब भी सेटिस्फेक्शन लेवल में चेंज नहीं होगा और आपका एमआरएस उस सिचुएशन में क्या होगा, आपका जीरो होगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे बताइए जरा, ठीक है? अगर मैं, चलिए ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई, क्लियर है? तो यहां पर इसको हम कहते हैं एमआरएस का जीरो होना। डायग्राम कैसे बनेगा, सवाल अब आपका ये है। एक बच्चा कह रहा है किडनी, किडनी में देखिएगा एक किडनी अगर खराब हो जाती है तो लोग दू, दूसरा ऐसा नहीं यूजलेस है, वो दूसरे को भी निकाल के फेंक देगा कि एक खराब हो गई है अब दूसरे को भी मैं नहीं रखूंगा। भगवान के हाथ जोड़ेगा, दूसरा ठीक सलामत चलता रहे, है ना। बट लेफ्ट शूज राइट शूज में आपके एक जूते खो जाते हैं, बाहर कहीं जा रहे हैं आप घूमने फिरने, दूसरा जूता आप लेकर घर आओगे उसको आप फेंक दोगे, कोई उसका यूज ही नहीं है। इसको बोलते हैं परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री। समझ में आई नहीं आपको? क्लियर है, समझे? हाँ जी, डायग्राम कैसा बनेगा परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री का, अब ये है रोमांच भरा सवाल, है ना। एग्जाम्पल ले लेके समझेंगे, एग्जाम्पल ले लेके पढ़ेंगे तो क्यों नहीं समझ में आएगा आपको, ये बताओ मुझे। लेकिन पता है क्या है, क्या आप ना याद करने के चक्कर में मत रहिएगा। याद कर, क्योंकि लंबे लंबे थ्योरी है, कितना याद कर लोगे, और याद कर भी लोगे तो क्या पेपर में याद रहेगा आपको? आप खुद बताइए अपने आप से। एक क्वेश्चन आपने रट्टा मार लिया दो तीन दिन की मेहनत से, चाहे चाहे आपने समझ के ही रट्टा मारा हो, लेकिन क्या आपको पेपर में याद रहेगा? नहीं याद रहेगा। कोशिश क्या है कि आप रीडिंग करें। देखिए रीडिंग करना क्या होता है, जैसे कि कोई स्टोरी आप मैगजीन में रीड करते हैं तो इतना होता है कि आप रीड, मतलब कोई कहानी पढ़ते हैं, नॉवेल्स पढ़ते हैं, ये सब तो करते ही है ना, कोई स्टोरी तो रीड करते ही है ना। तो इतना होता है रीड करने के बाद, मैं ये नहीं कह सकता कि आप बिल्कुल सीक्वेंस में आप उसी ऑर्डर में डायलॉगबाजी करते हुए किसी को बता सकते हैं, नहीं, लेकिन आप उसकी कहानी, उसका कंक्लूजन, उसका स्टार्टिंग, बीच का सीन, बड़े रोमांच वाले सीन अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो। इस सिचुएशन में आप पहुंच जाते हो, है ना। तो जब आपने कोई नॉलेज ली है ना तो उसको रीडिंग करो। रीडिंग के बाद आप खुद लिख करके देखो, आप अपने नोटबुक को अपना दोस्त समझो, उसको बताओ कि आपने इससे क्या क्या सीखा, उसको लिखो। अगर आपने लिख दिया, पेज आपके भर गए, तो भैया आपको याद हो गया। समझ, ये बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है आपको? ऐसे नहीं लेके बैठ गए याद करने के लिए सुबह से शाम, जिंदगी क्यों खराब कर रहे हो अपनी, इतनी अच्छी जिंदगी है, समझे? रीडिंग करो और अपने नोटबुक को दोस्त समझ करके उसको बताओ कि भैया आपने क्या क्या इस कहानी में पढ़ा है, समझे? चलिए, तो एमआरएस की, लेकिन एक बार रीडिंग करना है, एक दो दो बार तीन बार रीडिंग कर लो आप, समझ में आ जाएगा। तो यहां पर हम बात करते हैं क्लियर है जी? तो ये आपके पास में वाई है, आपके पास में ओ है और आपके पास में क्या है, एक्स है। बात करते हैं यहाँ पर हम इसके डायग्राम की। तो डियर इसका जो डायग्राम बनेगा ना वो बिल्कुल नहीं, ये एल शेप का डायग्राम बनेगा। इसका डायग्राम बनेगा एल शेप का, indifference curve. अब एल शेप का क्यों बनेगा वो भी समझ लीजिए भैया, सारी कहानी बताई जाएगी आपको, आप घबरा क्यों रहे हो, सब कुछ बताएंगे आपको। आईसी indifference curve 1, L shape का क्यों बनेगा, बात इसकी करते हैं हम। देखिएगा पहले मैं इस जो वर्टिकल लाइन है मैं इसकी बात कर लेता हूं। ये एक्स कमोडिटी है, ये वाई है, ठीक है जी। मैं वर्टिकल लाइन की बात करता हूं, वाई इतना है और एक्स ये है आपके पास में, ठीक है जी। क्लियर है कॉम्बिनेशन ए। अगर मैं वाई बढ़ा दूं, ठीक है, और एक्स उतना ही रहे परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री में, तो क्या मेरा सेटिस्फेक्शन लेवल में कोई चेंज आएगा? दो में से एक बढ़ा दो तो दूसरा उतना ही रखता हूं, कोई चेंज आएगा? नहीं आएगा। तो चलिए ये मेरा बी पॉइंट हो गया। तो ए और बी से सेटिस्फेक्शन लेवल क्या मिल रहा है? सेम मिल रहा है, नहीं मिल रहा है? समझे? चलिए अगर मैं बात करता हूं एक्स बढ़ाता हूं, देखिएगा एक्स बढ़ा दिया मैंने, इस पॉइंट पर हूं मैं, पी पॉइंट पर, ठीक है, वाई इतना ही है। अगर मैं एक्स और बढ़ा दूं, मतलब एक्स ही बढ़ा देता हूं मैं, बट वाई उतना ही रखता हूं, तो फिर ये क्यू, तो पी से क्यू जाने पर सेटिस्फेक्शन लेवल चेंज होगा? होगा चेंज? चेंज नहीं होगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे आप? क्लियर है? तो इसलिए इसका जो है ये पॉइंट हो गया, ये पॉइंट हो गया, ये पॉइंट हो गया, इसको कनेक्ट करोगे तो क्या बना आपका? एल शेप का बना आपका। मेरी बात समझे? क्लियर है? अगर आप एक्स को बढ़ा भी रहे हो और एक कम्युनिटी मतलब जीरो एमआरएस का मतलब हो गया दूसरे को आप सेक्रीफाइस कर ही नहीं रहे हो, एक को बढ़ा रहे हो दूसरा आप सेक्रीफाइस कर ही नहीं रहे हो, तो वाई तो उतना ही रहेगा, वो कम ज्यादा क्यों होगा? तो इसलिए आपके पास में पी और क्यू में सेम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा, क्योंकि अगर आप दो, अ, पेयर में से अगर आप एक, एक पेयर का शूज अगर आप बढ़ा रहे हो, राइट शूज बढ़ा दिया आपने नंबर उसके और लेफ्ट को उतना ही रखा, तो आपको इससे कोई सेटिस्फेक्शन लेवल में इजाफा नहीं होगा। इसलिए कैसा बनता है आपका, ये आपका एल शेप का बनता है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? मैं फिर से समझाना चाहूंगा भैया, मेरी आत्मा को संतुष्टि नहीं मिलती जब तक आप खुश नहीं होंगे, ये ध्यान रखना। देखिएगा वाई और एक्स, क्लियर है जी? अब आप यहां पर इस चीज को जरा समझिएगा, देखिएगा। तो ये मेरे पास पे क्या है, वाई है, ओरिजिन है, एक्स है। इसको भी हटा ही देते हैं फिर हम।
लीजिए अब देखिए जी, मैं बात करता हूं पहले एक और एक की। तो एक और एक पे मान लीजिए one two one two three three four four, one और वन, दिस वन कॉम्बिनेशन है वन और वन, ठीक है जी। अब मैं क्या कर रहा हूं आगे, टू एंड वन, तो टू एंड वन ये रहा, समझे नहीं समझे, क्लियर है जी। कॉम्बिनेशन बी, सेटिस्फेक्शन लेवल में चेंज आएगा या नहीं आएगा? नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि आपके पास में दोनों परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री अगर है तो अगर उसमें से एक का बढ़ा रहे हो तो दूसरा आपका वही रहेगा, तो जो आपने एक्स्ट्रा बढ़ाया वो यूजलेस रहेगा आपके लिए, तो टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल में कोई चेंज आपके सामने नहीं आएगा। चलिए आप ये भी तो बोल सकते हैं कि आ, ये समझ में आ गया आपको, और आप एक ये बात भी आप यहां पर कर सकते हैं कि यही एक रखते हैं और वाई ही तीन कर देते हैं, ये एक और वाई तीन कर देते हो, समझे? खैर यहीं से आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। अगर ऐसा करते हो आप तो एक और तीन पर आपके पास में ये रहा, तो कौन सा आपका सेटिस्फेक्शन लेवल चेंज हो जाएगा? होगा नहीं होगा। तो इसलिए इसको कनेक्ट करोगे तो किस शेप का बना आपका? एल शेप का। जिस एंगल से पहले समझाया था उससे समझ लो, या फिर जो अभी बताया मैंने उससे समझ लो आप। खैर जिससे पहले समझाया था वो बेहतर है आपके लिए कि सिंपली आप इसका indifference curve आपका एल शेप का होगा, ये आपका आईसी वन है। क्योंकि अगर आपका यहां पर, यहां पर कह रहे हैं ये आपके पास में क्या है, एक्स है, अगर आपने वाई गेन करा तो आपने एक्स में कोई चेंज नहीं करा, मतलब मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन क्या है आपका, जीरो है। गेन करा तो कुछ नहीं करा, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन जीरो है, और आपको जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है वो आपको सेम मिल रहा है। अगर यहां पर अगर आप आए तो ये आपने एक्स गेन करा और वाई ये रहा, फिर आपने एक्स गेन करा और आपका वाई ये रहा, तो यहां पर मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन क्या आपके पास में जीरो रहेगा, कुछ सेक्रीफाइस आप कर ही नहीं रहे हो। तो ये किस शेप का हो गया आपका, एल शेप का हो गया। समझ में आया आपको, क्लियर है? और एक सवाल और आपसे पूछ, पूछ चुका है क्या, marginal rate of substitution is increasing. Increasing वाला केस ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया है कि इंक्रीजिंग का केस क्या होता है और रीजन। चलिए इंक्रीजिंग वाला भी डिटेल में प्यार से समझेंगे ना उसको भी। ये समझ में आपको आया पहले ये बताइए जी, क्लियर है, कोई डाउट? चलिए आगे बढ़ते हैं, अब नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं हम। एमआरएस इंक्रीजिंग जब हो तो क्या होगा?
जी, जब आपका एमआरएस इंक्रीजिंग के केस में indifference curve कैसा बनेगा ये आपसे पूछ रहा है। और रीजन है वाई है और ये क्या है आपका, ये आपका एक्स एक्सिस है। पर बड़ी जल्दी समय निकलता है आपकी क्लास में। देखिएगा, बात करते हैं यहाँ पर हम indifference curve के। तो जब आपका एमआरएस आपका इंक्रीजिंग हो, एमआरएस इंक्रीजिंग का क्या मतलब होता है, मैं पहले आपको समझाता हूँ कि एक एक्स कमोडिटी है, यहाँ समझते हैं, एक एक्स कमोडिटी है, एक वाई कमोडिटी है, कॉम्बिनेशन ए है, ठीक है। ये आपके पास में एक है और ये आपके पास में पच्चीस है। चलिए दस ही ले लेते हैं, वही एग्जांपल बी। ये एक बढ़ाया आपने और सेक्रीफाइस आपने क्या करा, आपने मान लीजिए दो किया सेक्रीफाइस, तो तेईस हो गया। फिर आपने एक बढ़ाया, फिर सेक्रीफाइस आपने कितना करा, दो करा था, अब आप तीन कर रहे हो सेक्रीफाइस, आप छब्बीस हो गया। और एक आपने फिर बढ़ाया तो अब आप चार सेक्रीफाइस कर रहे हो, तो अब कितना हो गया आपका, बाईस हो गया। तो जो आप देख रहे हैं एमआरएस जो सेक्रीफाइसिंग रेट है, वो अब आपका वन के लिए कितना सेक्रीफाइस करा आपने, दो, और वन के लिए कितना करा, तीन, और वन के लिए कितना करा, चार। एक बात बताओ मुझे इस केस में कि यहाँ पर क्या कभी ऐसा हो सकता है कि सेटिस्फेक्शन लेवल को आपको सेम रखना है और आप एक को गेन कर रहे हो तो दूसरा तो हमें सेक्रीफाइस करना होता है, और ये कर भी रहा है, इसमें तो कोई गलती नहीं है। अगर एक गेन कर रहा है तो दूसरा सेक्रीफाइस कर रहा है, लेकिन दूसरा सेक्रीफाइसिंग इंक्रीजिंग रेट से कर रहा है, मतलब कि पहले से ज्यादा सेक्रीफाइस कर रहा है। अब मुझे एक बात बताओ, सॉरी, सेक्रीफाइस कर रहा है ना आपका, ये पहले दो करा, अब फिर तीन करेगा तो आपका बीस हो जाएगा ये, ठीक है। अब ये चार सेक्रीफाइस करेगा तो सोलह हो जाएगा, ठीक है जी, क्लियर है। तो सबसे पहले एक बार बताइए कि सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए अगर हम एक गेन कर रहे हैं दूसरा सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, जो कि यहाँ पर हुआ है, इसमें तो कोई गलती नहीं है। लेकिन क्या इंक्रीजिंग रेट सेक्रीफाइस करेगा? देखिए सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखना है तो एक को गेन करने से जितना हमें सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है उतना ही हमें सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो सेकंड टाइम जब हम कंटिन्यूसली कंजम्पशन करेंगे तो सेकंड टाइम हमें पहले से ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिल सकता है एक्स से। बताओ, यहाँ पर अगर मैंने एक का कंजम्पशन बढ़ा दिया तो सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, मैंने चलो सेक्रीफाइस भी कर दिया दो, नेक्स्ट यूनिट और कंजम्पशन कर रहा हूं तो क्या मुझे उतना ही सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा या उससे ज्यादा या उससे कम? मिला तो पहले से कम सेटिस्फेक्शन लेवल, लेकिन सेक्रीफाइस कर दिया पहले से ज्यादा, तो कहने का मतलब नुकसान होगा या नहीं होगा? आया पांच रुपए और सात रुपए छोड़ दिए, तो भैया बजट तो पहले से चेंज हो ही जाएगा, कम हो जाएगा। बजट सेम रखने के लिए जितना आया उतना ही जाना जरूरी है। मेरी बात समझे? तो यहाँ पर इस केसेस में ये कभी पॉसिबल हो ही नहीं सकता है, समझे? क्लियर है? तो इसलिए इस केस में अगर बनाना भी डायग्राम है तो आप इस तरह के डायग्राम आप बना सकते हो।
Concave to origin. क्यों? क्या शेप पूछ लेगा तो शेप तो बनाना पड़ेगा, बट पॉसिबल नहीं है। देखिए एक एक्स गेन कर रहा हूं, वाई देखो सेक्रीफाइस इतना हुआ, एक और एक्स गेन कर रहा हूं तो वाई सेक्रीफाइस इतना हुआ, एक और एक्स गेन कर रहा हूं, एक और एक्स गेन कर रहा हूं। अब देखिए सेक्रीफाइसिंग रेट क्या है, पहले इतना था, फिर इतना हुआ, फिर इतना हुआ, फिर इतना हुआ, फिर इतना हुआ। तो सेक्रीफाइसिंग रेट हर बार क्या हो रहा है, एमआरएस इंक्रीज हो रहा है या नहीं हो रहा है? कम तो इंक्रीज हो रहा है नहीं हो रहा है एमआरएस। तो ये अगर एमआरएस आपका इंक्रीजिंग हो तो उसमें आपका convex sorry concave to the origin बनता है। ये बात समझ में आपको आया नहीं है, बताइए, क्लियर है? तो अब ये जो चीज है जो मैंने आपको समझा दिया ऑलरेडी, ये एक डिस्कशन का पार्ट है जिसको आप अपना आराम से पढ़िएगा, समझिएगा कि the measurement of MRS X Y is illustrate in above table where A B C D and E represent different combination of commodity X and Y. ये सब चीजें पढ़ के तो आप खुद भी लिख सकते हैं। On the same indifference curve as can be seen when the consumer moves from combination A to B on the same indifference curve, he prepared for, uh, 5 units of Y. Forgive, ये कितना छोड़ रहा है इसको, 5 यूनिट Y का छोड़ रहा है, for an additional unit of X. Similarly, when he moves from combination B to C, he substitute 4 unit of Y. पहले 5 सेक्रीफाइस करा, फिर 4, फिर 3, फिर 2। ये जो सेक्रीफाइस कर रहा है इसी को तो एमआरएस बोलते हैं, ठीक है। Marginal rate of substitution is 0, मतलब एक के आ, एक आया दूसरा हमने सेक्रीफाइस करा ही नहीं, फिर भी सेटिस्फेक्शन लेवल सेम है। वो परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री में हो सकता है जिसमें कि एल शेप का होता है। लेकिन ध्यान रखना, अगर एक indifference curve पे सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहता है but different different indifference curve पे सेटिस्फेक्शन लेवल डिफरेंट रहता है। आज हमारी टीम ने अच्छा काम किया है लेकिन वो टीम आज मौजूद नहीं है, तो आपको मैं उससे मुलाकात करवाता। क्लियर है जी? तो देखिएगा ये हमारे पास में है, ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? तो ये हमारे पास में क्या है कि ये एक indifference curve पे कहीं भी चले जाइए सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहेगा, लेकिन दो डिफरेंट indifference curve पर सेटिस्फेक्शन लेवल क्या रहेगा हमारे पास में, डिफरेंट रहेगा। क्योंकि अगर मैं यहाँ की बात कर लेता हूँ डियर इस पॉइंट पर, तो यहाँ पर तो मेरे पास में एक्स ये वाई ये है, तो यहाँ पर तो मेरे पास में एक्स भी ज्यादा है। अब दो जोड़ी जूते हैं और दो जोड़ी मेरे पास में लेफ्ट शूज और राइट शूज हो गया, तो भैया पहले वन वन के कंपेरेटिव तो ज्यादा सेटिस्फेक्शन मिलेगा ना। तो higher indifference curve show higher level of satisfaction level, ठीक है जी, ये आपके पास में हो गया है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन यहां पर है आपके सामने, draw the indifference curve when two goods are perfect substitute. जब दो गुड्स क्या होते हैं, परफेक्ट सब्स्टिट्यूट होते हैं, तो यहां पर एमआरएस की वैल्यू क्या होती है ये भी बताओ। चलिए मेरी तरफ से एक सवाल एडिशनल है, क्लियर है जी, समझे? तो इसको हम पढ़ेंगे अगली कक्षा में, ठीक है जी। कोई डाउट है तो फिलहाल अभी आप पूछ लीजिए, कोई डाउट जी जल्दी से पूछ लीजिए।
किसका? इसका एम आर एस वन आएगा, देखते हैं अगली कक्षा में पता लगेगा आपको। ठीक है जी, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। थैंक यू बच्चों, थैंक यू सो मच।